कॉंग्रेस हमेशा से हिंदू विरोधी रही है लेकिन हिंदू क्यों कॉंग्रेस विरोधी नहीं होते शायर वो नहीं समझते कि कॉंग्रेस ने क्या किया आपको साल दर साल कब ज्योरा देते हुए बताएंगे कि कैसे कॉंग्रिस ने हिंदू का मजाग बना दिया 1950 में आया आर्टिकल 25 कॉंगुस 1950 में आर्टिकल 25 को लेकर आई जिस से धर्रब परिवर्तन को मानिता दे दी गई और सबसे जादा किसका धर्रब परिवर्तन हुआ ये सब जाती है लेकिन ये तो सिर्फ शुरुबात थी नेरों 1950 में आर्टिकल 28 ने कराए और हिम्वों से धार्मिक शिक्षा का हक चीविया लेकिन आर्टिकल 30 के तहर्ट अल्प संगिक अपनी धार्मिक शिक्षा दे सकते हैं दार्विक शिक्षा के बार निशाने पर थी धार्मिक संस्थाएं 1951 में HRCE Act 1951 में Hindu Religious and Charitable Endowment Act ने कराए उन्होंने कारण दिया कि बड़े मंदिरों का रखरखाफ सही से हो सके लेकिन इसकी आर्ड में कबजे कर लिये जिसके तहन भारत में मजुद बड़े-बड़े मंदिरों का प्रवन सरकार ने अपने हाथों में लिया और मनमाने ढंग से इनकी संपत्ती का दुरूपियों किया और ये सिर्फ हिंदूों के मंदिर पर लागो था, बाखे धर्मों या धार्विक सहल पर लागो नहीं था 1956 में Hindu Code भी लाया 1956 में नहरु सरकार हिंदू कोर्ट भी लेकर आई लेकित आर्फ संक्यकों के लिए इन्होंने परस्टराल लॉबोर्ट को बिलकुल हाथ नहीं लगाया मतलब एक ही है देश में एक जाती कट सविथान कानून से और दूसरी अपने धर्म के कानून के हिसाब से और आज भी यूनिफॉर्म सिबिल कोर्ट से कतराते हैं कॉंगर्स ने लगाई आरक्षिन की आग कॉंगर्स आरक्षिन लेकर आई जिससे हिंदूों को बाटने का काम किया गया जिससे सबसे बड़ा नुकसान हिंदूों को हुआ आरक्षिन की देश में जरूरत थी लेकिन मकार कॉंग्रेसी इस यूशना को 10 साल लागू करने की बजाए इसे बढ़ाते चले गए और ना ही इससे लोगों को सशक्त बना पाए जबकि लोगों को इसकी नत लगा दी गए इंद्रा का कारेकाल मतलब कि हिंदू बहुसंग्यक होते हुए भारत हिंदू देश नहीं कहलाया जा सकता जबकि आप हमारे आसपास देखेंगे तो सभी मजभ़भी देश है लेकिन हिंदू के लिए कोई देश नहीं बचा इसके बाद हिंदू के कानूनी अधिकार और इपिहास निशाने पड़ते 1991 में पूजा स्थल कानूर 1991 में कॉंग्रेस ने पूजा स्थल कानूर बनाया जो बेहत हिंदू गिरोधी कानूर था क्योंके इस कानून के तहएद हिंदू, सीख और जयान मुग्लों के कबजे से मंदिरों को छुडाने के लिए लड़ाई ही नहीं नड़ सकते उनके पास दनीज सुनने का कोई कानूरी अधिकार ही नहीं छोड़ा गया हमने लाखों वंगेर और उनका इतिहास खुदिया 1992 में Minority Commission Act कॉगर्स ने अल्प संकिक आयोग अधिनियम बनाने के बाद अल्प संकिक आयोग बना दिया ऐसा करके कॉगर्स ने धरम रिशेश के नोगों को स्पेशल दर्जा तो दिया ही हिंदों को बाट दिया जिसके तेर सरकार की हर योश्टा का सबसे ज़्यादा फाइदा धरम रिशेश के नोगों को ही मिलता है जिससे कॉगर्स ने साथ को भी मान दिया और नाठी को भी नहीं तूपने दिया मतलब साफ है हिंदों पो भी बार्ब दिया और धर मिशेश की नोगों को भी कुछ कर दिया जब देश स्टेकुलर बना दिया तो मेजॉरिटी और माइनारिटी की ज़रूरत ही क्या थी 1995 में वक्षबोर कारो बनाकर कॉंग्रिस ने एक और महापाप किया वक्फ वोड को आसे मी शक्ति देटी गई आज सिती ये है कि वक्फ वोड किसी भी संपत्ती पर दावा करते तो वोड से भी कोई मदद नहीं मिलेगी रेलवे और रख्षा के बाद संपत्ती के मामले में वक्फ वोड देश में तीसरे स्थान पर पहुँच गया है अब सिर्फ एक आखरी बार बचा था वो बार था राम सेतू एफिडेविट राम सेतू एफिडेविट बनाया हिंदों ने फिर 2004 में कॉंग्रेस को छुन लिया तो कॉंग्रेस ने इसका इनाम देवी हुए राम सेतू एफिडेविट बनाया और भरवाश श्री राम के अस्थेतू को ही नकार लिया और कानक्मनिक बताया आस्ता और धरम पर वार करने के बार अब कॉंग्रेस ने हिंदों को ही बदनाम करने का प्लैन बना लिया 2009 में हिंदू आतंगबादी घूशिद 2009 में फिर से हिंदों ने कॉंग्रेस को चुना तो उसके मतले में कॉंग्रेस ने हिंदों को ही टेरर घूशिद कर लिया कॉंग्रिस ने बहुत ही चालाकी से एके कर हिंदू के धर्म, अधिकारों और शिक्षा के अधिकार को छीन लिया लेकिन हिंदू फिर भी कॉंग्रिस को नहीं समझ पाया और इंजेब ने हिंदू को खतम करने के लिए तलबार का इस्तमाल किया तो कॉंग्रिस ने हिंदू को खतम करने के लिए समझ पायान का इस्तमाल किया फिर में कॉंग्रिस ही बोल रही है कि लोगतंतर खतम हो रहा है जबकि लोगतंतर नहीं हिंदू और हिंदूत्व खतम हो रहा है